कि हमने तीन कुरुसी कानूनों को वापस लेने का रिप्ली करने का मिरने लिजा है सच्चे मन से और पवित्र रिदे से कहना चाहता हूँ कि शायद हमारी तपस्या में ही कोई कमी रही होगी जिसके कारण दिये के प्रकास जिसा सत्या कुछ किसान भाईयों को हम समझा नहीं पाए इस महिने के अंत में शुरू होने जा रहे है समसाथ सत्र में इसी महिन में हम तीनों कुछी कानुमों को रिपील करने की सम्वेधानिक प्रक्रिया को पूरा है अब आप अपने अपने घर लोते अपने खेत में लोते अपने परिवार के बीच लोते आईए एक नई शुरुवात करें संसार में सेवा का मार्ग अपनाने से ही जीवन सफर होती है हमारी सरकार इसी सेवा भावना के साथ देश वांस्यों का जीवन आसान बनाने में जूती है नजाने कितनी पेडिया जिन सपनों को सच होते देखना चाहते ही भारत आज उन सपनों को पूरा करने का भरपूर प्रयास करगा डेड़ साल के अंतराल के बाद करतारपूर साहिब कोरिडोर अब फिर से खुल गया है साथियों गुरु नानक जी ने कहा है वीच दुनिया सेवी कमाईये तदरगी ही बेशन पाईये यानि संसार में सेवा का मार्ग अपनाने से ही जीवन सफल होता है हमारी सरकार इसी सेवा भावना के साथ देश वांस्यों का जीवन आसान बनाने में जुटी है नजाने कितनी पेडियां जिन सपनों को सच होते देखना चाहती थी भारत आज उन सपनों को पूरा करने का भरपूर प्रयास कर रहा है साथियों अपने पांच दसक के सारवजनिक जीवन में मैंने किसानों की परिशानियों को उनकी चुनोतियों को बहुत करीब से देखा है महसूस किया है इसलिए जब देश ने मुझे दोहजार चौदा में प्रधान मंत्री के रूप में सेवा का अवसर दिया तो हमने कृशी विकास किसान कल्यान को सर्वोच्य प्रात्विक्ता दी साथ क्यों इस सच्चाई से बहुत लोग अंजान है कि देश के सो में से असी किसान छोटे किसान है उनके पास दो हेक्टर से भी कम जमीन है आप कल्पना कर सकते हैं इन छोटे किसानों की संख्या दस करोड से भी जादा है उनकी पूरी जिन्दगी का आधार यही छोटी सी जमीन का टुकड़ा है यही उनकी जिन्दगी होती है और इस छोटी सी जमीन के सहारे ही वो अपना और अपने परिवार का गुजारा करते हैं पीड़ी दरपीड़ी परिवारों हमें होने वाला बटवारा इस जमीन को और छोटा कर रहा है इसलिए देश के छोटे किसानों की चुनोतियों को दूर करने के लिए हमने बीज, बीमा, बाजार और बचत इन सभी पर चव तरफा काम किया सरकार ने अच्छी क्वालिटी के बीच के साथ ही किसानों को निमकोटेड यूरिया, स्वाइल हेल कार्ड, माइक्रो इरिगेशन जैसी सुविधाओं से भी जोड़ा हमने बाइस करोड स्वाइल हेल कार्ड किसानों को दिये और इस वईज्यानिक अभ्यान के कारण एग्रिकल्चर प्रोड़क्शन भी बड़ा साथियों, हमने फसल बिमा योजना के ओ, अधिक प्रभावी बनाया उसके दाइरे में जादा किसानों को लाए आपदा के समय, जादा से जादा किसानों को आसानी से मुवावजा मिल सके इसके लिए भी पुराने नियम बढ़ ले इस वजह से बीते चार साल में एक लाख करोड रुपे से अधिक का मुवावजा हमारे किसान भाई बहनों को मिला है हम छोटे किसानों और खेत में काम करने वाले स्रमी को तक बीमा और पैंशन की सुविधाओं को भी ले आए छोटे किसानों की जरोतों को पूरा करने के लिए सीधे उनके बैंक खातों में एक लाख बासट हजार करोड रुपे ट्रांसफर किये सीधे उनके खाते में साथियों किसानों को उनकी मेहनत के बदले उपच की सही कीमत मिले इसके लिए भी अनेक कदम उठाये गए देश ने अपने रूरल मार्केट इंफ्रास्ट्रक्चर को मजबूत किया हमने MSP तो बढ़ाई है साथ ही साथ रिकॉर्ड सरकारी खरीद केंद्र भी बनाए हमारी सरकार द्वारा की गई उपच की खरीद ने पिछले कई दसकों के रिकॉर्ड तोड़ दिये हैं देश की एक हजार से ज़्यादा मंडियों को इनाम योजना से जोड़कर हमने किसानों को कहीं पर भी अपनी उपज बेजने का एक प्रेटफॉर्म दिया और इसके साथ ही देश भर की कृशी मंडियों के आधुनी करण पर भी हमने करोड़ों रुप्य खर्च किये साथियों आज केंद्र सरकार का कृशी बजेट पहले के मुकाबले पाज गुना बढ़ गया है हर वर्ष सवा लाग करोड रुपे से अधिक कृशी पर खर्च किये जा रहे हैं एक लाग करोड रुपे के अग्रिकल्चर इंफ्रास्टेक्टर फंड के माध्यम से गाउं और खेत के इंदद्दीक भंडारण इसकी ववस्ता क्रिशी उपकरण जैसी अनेग सुविधाओं का विस्तार ये सारी बाते तेजी से हो रही है छोटे किसानों की ताकत बढ़ाने के लिए दस हजार एपियो किसान उपादक संगशन बनाने का अभियान भी जा रही है इस पर भी करीब साथ हजार करोड रुप्य खर्च किये जा रहे हैं माइक्रो इरिगेशन फंड के आवटन को भी दो गुना करके दस हजार करोड रुप्य कर दिया गया है हमने क्रोप लोन भी दो गुना कर दिया तो इस वर्ष सोला लाग करोड पे हो जाएगा अब पशु पालकों को मचली पालन से जुड़े हमारे किसानों को भी किसान क्रेडिट कार का लाब मिलना शुरू हो गया यानि हमारी सरकार किसानों के हित में हर संभव कदम उठा रही हैं लगातार एक के बाद एक नए कदम उठाती जा रही है किसानों की आर्थिक स्थिति सुद्रे उनकी सामाजिक स्थिति मजबूत हो इसके लिए पूरी इमानदारी से काम कर रही है साथियों किसानों की स्थिति को सुधारने की इसी महावियान में देश में तीन करशी कानून लाए गए थे मकसद ये था कि देश के किसानों को खास कर छोटे किसानों को और ताकत मिले उन्हें अपनी उपज की सही कीमत और उपज बेचने के लिए जादा से जादा विकल्प मिले बर्सों से ये मांग देश के किसान, देश के किसी विशेशग्य, देश के किसी अर्थसास्त्री, देश के किसान संगठन लगातार कर रहे थे पहले भी कई सरकारों ने इस पर मंधन भी किया था इस बार भी संसद में चर्चा हुई, मंधन हुआ और ये कानून लाए गए देश के कोने कोने में कोटी कोटी किसानों ने, अनेक किसान संगठनों ने इसका स्वागत किया, समर्थन किया, मैं आज उन सभी का बहुत बहुत आभारी हूँ, धन्यवाद करना चाहता हूँ साथियों, हमारी सरकार, किसानों के कल्याण के लिए, खासकर छोटे किसानों के कल्याण के लिए, देश के क्रसी जगत के हित्में, देश के हित्में, गाउं गरीब के उजवल भविश्य के लिए, पूरी सत्य निष्ठा से, किसानों के प्रती पूर्ण समर्प्रभाव से, नेक नियत से ये कानून लेकर आई थी, लेकिन इतनी पवित्र बात, पूर्ण रुप्षे शुद्ध किसानों के हित्की बात, हम अपने प्रयासों के बावजूद, कुछ किसानों को समझान नहीं पाए, भले ही किसानों का एक वर्ग ही विरोध कर रहा था, लेकिन फिर भी, ये हमारे लिए महत्पूर्ण था, कृषी अर्थसास्त्रियों ने, वैज्याकिनिकों ने, प्रगतिशिल किसानों ने भी उन्हें कृषी कानूनों के महत्पूर्ण को समझाने का भरपूर प्रयास भी किया, हम पूरी विनम्रता से, खूले मन से उन्हें समझाते रहें, अनेक माध्यमों से, व्यक्तिगत और सामुहिक बात्चित भी लगातार होती रही हैं, हमने किसानों की बातों का, उनके तर्क को समझने में भी कोई कोर कसर बाकिन नहीं छोड़ी, कानून के जिन प्रावधानों पर उन्हें एतराज था, सरकार उन्हें बदलने के लिए लिए भी तैयार हो गई, दो साल तक हमने इन कानूनों को सस्पेंड करने का भी प्रस्ताव दिया, इसी दोरान ये विशह माननीय सर्वोच नयाले के पास भी चला गया, ये सारी बाते देश के सामने हैं, इसलिए मैं इनके अधिक विस्तार में नहीं जाओंगा, साथ क्यों, मैं आज देश वासियों से एक शमा मागते हुए, सच्चे मन से और पवित्र रदे से कहना चाहता हूँ, कि शायद हमारी तपस्या में ही कोई कमी रही होगी, जिसके कारण दिये के प्रकास जैसा सत्य, कुछ किसान भाईयों को हम समझा नहीं पाए, आज गुरु नानक देवजी का पवित्र प्रकाश परव है, ये समय किसी को भी दोस्त देने का नहीं है, आज मैं आपको, पुरे देश को ये बताने आया हूँ, कि हमने तीन कुरुसी कानुनों को वापस लेने का, रिपील करने का निर्णे लिया है, इस महिने के अंत में शुरू होने जा रहे हैं, इसी महिने में हम तीन कुरुसी कानुनों को रिपील करने की सम्विधानिक प्रक्रिया को पूरा कर देंगे, साथियों, मैं आज अपने सभी अंदोलन रद किसान साथियों से आगर कर रहा हूँ, आज गुरु परब का पवित्र दीन है, अब आप अपने अपने घर लोटे, अपने खेत में लोटे, अपने परिवार के बीच लोटे, आईए, एक नई शुरुवात करते हैं, नए सिरे से आगे बढ़ते हैं, साथियों, आज ही सरकार ने किसी क्षेत्र से जुड़ा, एक और अहम फैसला लिया है, जीरो बजट खेती, यानि प्राकृतिक खेत्यों को बढ़ावा देने के लिए, देश की बदलती आवश्यक्ताओं को ध्यान में रख कर, क्रॉप पैटर्न को बैज्ञानिक तरीके से बदलने के लिए, MSP को, MSP को और अधिक प्रभावी और पारदर्सी बनाने के लिए, ऐसे सभी विश्यों पर, भविश्य को ध्यान में रखते हुए, निरने लेने के लिए, एक कमीटी का गठन किया जाएगा, इस कमीटी में केंद्र सरकार, राज्य सरकारों के प्रतिनीदी होंगे, किसान होंगे, क्रिश्य वज्यानिक होंगे, क्रिश्य अर्थसात्री होंगे, साथियों, हमारी सरकार किसानों के हित में काम करती रही है, और आगे भी करती रहेगी, मैं गुरु गोविन सिंजी की भावना में, अपनी बात समात्त करूँगा, देही शिवावर मोहे है सुब कर्मन ते कभून न टरो हे देवी मुझे ये वर्द जीए कि मैं सुब कर्म करने से कभी पीछे ना हटू जो किया किसानों के लिए किया जो कर रहा हूँ देश के लिए कर रहा हूँ आप सभी के आशिरवाद से मैंने मेहनत में पहले भी कोई कमी नहीं की थी आज मैं आपको विश्वाद दिलाता हूँ कि अब और ज्यादा मेहनत करूँगा ताकि आपके सपने साकार हो सके देश के सपने साकार हो सके आपका बहुत बहुत धन्यवाद नमस्कार